Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ पांच ऐसी लर्निंग्स जो कि मैंने सीखी हैं thirteen year of corporate experience में। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो लर्निंग मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो ये है कि once you feel not valued और being listened at your work place, just do not argue with your manager और seniors. It's the better way to handle it is uh, just prepare yourself for the next opportunity and just quit from there. So so, इससे मेरा क्या मतलब ये है, इससे मेरा मतलब क्या है, इससे मेरा मतलब ये है कि अगर आपको बार-बार अपने वर्क प्लेस में, ऑफिस में ये फीलिंग आ रही है कि आपकी कोई वैल्यू नहीं है, आप अपने जो ओपिनियन रखते हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं है, आपको अच्छा अप्रेजल बार-बार नहीं मिल रहा है, तो बार-बार अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी कोई वैल्यू नहीं है, तो आप जो है सिंपली उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा कि अगर आप जाके अपने मैनेजर या सीनियर के साथ वहाँ पे आर्ग्यू करने लग जाएं, वो आपको नेगेटिवली इफ़ेक्ट ही करेगा। सो इट्स बेटर कि आप साइलेंटली जो है अपना प्रिपेयर कीजिए अपनी नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी के लिए और जो है आप वहाँ से एक सॉफ्ट एग्जिट ले लीजिए। सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है, वहाँ पे आर्ग्यू करके लड़ाई करके कोई फ़ायदा नहीं है, वो आपको आपके लिए जो है सिचुएशन और कंडीशंस और ज़्यादा वर्स कर देगा। सो, दूसरी जो लर्निंग मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो ये है कि ideal work place for many is not an ideal work place for you as well. So बहुत बार ऐसा होता है कि जैसे मैं एक एग्जांपल लेके बता देता हूँ, एग्जांपल जैसे कि गूगल, Facebook, माइक्रोसॉफ्ट और जो और भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जैसे नेटफ्लिक्स। मैं सारे सॉफ्टवेयर के एग्जांपल इसीलिए ले रहा हूँ क्योंकि मैं software professional हूँ, तो मैं उनसे ज़्यादा रिलेट कर पाता हूँ। तो जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो बहुत सारे लोगों के लिए आइडियल वर्क प्लेस होती हैं, बट ये कोई ज़रूरी नहीं है कि वो कंपनी आपके लिए भी आइडियल वर्क प्लेस हो। सबका आइडियल वर्क प्लेस की डेफिनेशन अकॉर्डिंग टू देम है। एक एग्जांपल आपने खुद अपनी आंखों से भी देखा होगा, सुना होगा कि कोविड के बाद से जो कि गूगल, Facebook, माइक्रोसॉफ्ट जिनको लोग अपनी आइडियल वर्क प्लेस या आइडियल कंपनी मानते हैं, वहाँ से भी ले ऑफ और फायरिंग्स जो हुई थी। तो आप समझ सकते हैं कि जिन लोगों की वहाँ से फायरिंग हुई है या जिन लोगों को ले ऑफ किया गया है, वो कंपनी, वो उन लोगों के लिए ये company definitely ideal work place नहीं है। कुछ कुछ केसेस में तो न्यूज़ में ऐसा भी आया था कि लोग जो है पेरेंटल या मैटरनिटी लीव पे थे, उनको जो बस डायरेक्टली एक फायरिंग या ले ऑफ की एक जो है मेल आ गई and they they did not have access from the next day, उनका नेक्स्ट डे से एक्सेस भी चला गया था। आपको अपने अकॉर्डिंग चूज़ करना है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सबके लिए जो आइडियल वर्क प्लेस है वो आपके लिए भी होगा। तो चलिए अब तीसरी लर्निंग की बात करते हैं। तीसरी लर्निंग ये है कि do not share your professional secret with any of your colleagues. आपका कोई भी कितना भी अच्छा गहरा दोस्त क्यों ना हो, कितना भी अच्छा फ्रेंड क्यों ना हो, अगर आपका वो कोलीग है, do not share your professional secrets with them. When I say professional, so that means कि मान लीजिए आपकी पास्ट एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री के या कुछ भी है जो कि आपको लगता है कि अगर आप वो शेयर कर सक शेयर करेंगे तो कहीं ना कहीं वो आपको जो नेगेटिवली इम्पैक्ट कर सकते हैं, तो वो चीज़ें बिल्कुल भी मत शेयर कीजिए। बहुत बार मैंने अपने करियर में देखा है, मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ ऐसा होते हुए देखा है कि they have shared their professional secrets with any of their colleagues और उसके बाद they have learned that it has severely impacted their presence in in the organization. तो आप अपने जो है, जैसे आप अपने पर्सनल सीक्रेट्स जो हैं आप अपने पास रखते हैं, वैसे ही आप अपने प्रोफेशनल सीक्रेट्स भी जो हैं अपने पास रखिए, वो उनको अपने वर्क प्लेस पे या ऑफिस में रिवील मत कीजिए। उसके बाद जो है चौथी जो मैं बात करने वाला हूँ, never discuss your compensation with your any of your colleague. तो आपकी क्या सैलरी है, आपकी क्या कॉम्पनसेशन है, वो कभी भी आप अपने जो है किसी भी कोलीग के साथ मत डिस्कस कीजिए। आपकी सैलरी जिनको पता होती है वो होता है number one H R, the second one is your manager. तो उनके साथ आप जो है अपनी सैलरी या कॉम्पनसेशन को डिस्कस कर सकते हैं, बाकी लोगों के साथ आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि मान लीजिए कल को आप बाकी लोगों के साथ डिस्कस करेंगे और एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपकी सैलरी आपके कोलीग या बाकी लोगों जिनके साथ आपने डिस्कस किया उनसे ज़्यादा है, तो वो कल को एचआर के पास जाएंगे और या उनके मैनेजर के पास या आपके मैनेजर के पास जाएंगे और they will ask कि इसकी सैलरी हमसे ज़्यादा है तो why not us. So somehow वो आपके लिए जो है सर्कमस्टांसेस या सिचुएशन को कॉम्प्लिकेट ही करेगा। So do not share your compensation with any of your colleagues. And the last and most important thing which I feel is the fifth learning जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो है do not stay in your comfort zone more than required, always keep yourself updated with the market. So मैं ये software professional के हिसाब से तो बता सकता हूँ, सॉफ्टवेयर मार्केट के या सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी मार्केट के अकॉर्डिंग मैं आपको बता सकता हूँ कि अगर आप software professional हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत टाइम तक जो है अपने कंफर्ट जोन में नहीं रहना चाहिए। उससे होगा ये कि आप अगर अपने कंफर्ट जोन में आ जाएंगे तो आपको अपनी नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई या उसको ढूंढने में जो है या उसकी जॉब हंट में जो है आपको बहुत ज़्यादा चैलेंजेस आ सकते हैं, क्योंकि मार्केट जो है सॉफ्टवेयर मार्केट these days या वैसे भी बहुत बार जो ऐसा होता है कि उतना स्टेबल नहीं होता, वॉलेटाइल होता है, तो आपको जो है कभी भी ऐसी सिचुएशन का फेस करना पड़ सकता है कि जो कि आप नहीं चाहते हैं। तो अगर आप अपने कंफर्ट जोन में रहेंगे तो you will not be able to tackle it more efficiently. तो आपको जो है अपने अप टू डेट मार्केट रहना है, बहुत ज़्यादा दिनों तक आप जो है रिलैक्स होके मत रहिए। So these are the five learnings which I wanted to share. ये पांच learnings I am I am definitely sure अगर आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जो इनको जो अडेप्ट करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। So that's all for this video guys, till the next video, bye bye, take care.